नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Cm Hemant को ईडी का पांचवा समन 4 अक्टूबर को पेश होने का निर्देश। Jharkhand के Cm Hemant सोरेन को ईडी की ओर से पांचवा समन जारी किया गया है। ईडी ने उन्हें 4 अक्टूबर को हाजिर होने का निर्देश दिया है। जमीन मामले में चौथा समन जारी कर ईडी ने उन्हें 23 सितंबर को ईडी के Ranchi ऑफिस पेश होने को कहा था, लेकिन वे हाजिर नहीं हुए थे। Cm Hemant सोरेन की ओर से ईडी के समन को सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी गई थी। सुप्रीम कोर्ट के निर्देश पर वे हाई कोर्ट में याचिका दायर कर चुके हैं और ईडी के समन को निरस्त करने का आग्रह किया है। बता दें, Jharkhand के Cm Hemant सोरेन को पहली बार समन जारी कर 14 अगस्त को प्रवर्तन निदेशालय के Ranchi स्थित रीजनल ऑफिस में पूछताछ के लिए बुलाया गया था। हाजिर नहीं होने पर दूसरी बार समन जारी किया गया और 24 अगस्त को पेश होने को कहा गया। इस बार भी जब Cm Hemant Soren ED office में पूछताछ के लिए नहीं पहुंचे तो तीसरा समन जारी कर 9 सितंबर को पेश होने के लिए कहा गया। इस बार भी Cm Hemant Soren ED office नहीं आए। इसके बाद चौथा समन जारी कर 23 सितंबर को पूछताछ के लिए ईडी के कार्यालय में नहीं आने पर 26 सितंबर को ईडी ने Cm Hemant सोरेन को पांचवा समन जारी किया है और 4 अक्टूबर को प्रवर्तन निदेशालय के Ranchi कार्यालय में उपस्थित होने को कहा है। Jharkhand में बड़ा हादसा, नदियों की तेज धार में बहे पांच बच्चे। Jharkhand के धनबाद और हजारीबाग जिले में मंगलवार को दो अलग अलग घटनाओं में पांच बच्चे नदियों की तेज धार में बह गए हैं। इनमें से तीन बच्चों के शव बरामद कर लिए गए, जबकि दो अन्य का तीन घंटे बाद भी कोई पता नहीं चल पाया। दोनों घटनाएं Jharkhand के स्थानीय लोक पर्व करम पूजा के बाद विसर्जन के दौरान हुई है। बता दें, धनबाद में बाघमारा थाना क्षेत्र की जमुनिया नदी में करम पूजा की डाली के विसर्जन के दौरान पांच बच्चे नहाने के लिए नदी में उतरे और गहरी धार में चले गए। वहीं पांचों बच्चे बहने लगे तो कुछ लोगों की उन पर नजर पड़ी। उन्हें बड़ी मकसद के बाद बाहर निकाला गया। इसके बाद उन्हें बीसीसीएल के क्षेत्रीय अस्पताल ले जाया गया, जहां डॉक्टरों ने उनमें से दो सलोनी कुमारी और देवराज कुमार को मृत घोषित कर दिया। आसमान से गिरी बिजली, 24 से ज़्यादा पशुओं की मौत। लातेहार जिले में मंगलवार की शाम करीब पाँच बजे हुए जोरदार वज्रपात की चपेट में आने से एक साथ कई मवेशियों की लाशें बिछ गई। बेला में हुई इस घटना के बाद हड़कंप मच गया है। बताया जा रहा है कि मंगलवार शाम को बारिश के दौरान वज्रपात की घटना हो गई। इस दौरान बालूमाथ थाना क्षेत्र के गणेशपुर पंचायत अंतर्गत चमातू ग्राम की ओजा टोला में दो दर्जन बकरे और कई बकरियां इसकी चपेट में आ गई। इसमें सभी की मौके पर ही मौत हो गई है।
स्पीकर रविंद्रनाथ ने मंत्री बेबी देवी को विधानसभा सदस्य की दिलाई शपथ। Jharkhand की मंत्री बेबी देवी ने मंगलवार को विधानसभा की सदस्यता ग्रहण की। शपथ ग्रहण को लेकर वह अपने पुत्र के साथ Jharkhand विधानसभा गई। Jharkhand विधानसभा के अध्यक्ष रविंद्रनाथ महतो ने उन्हें शपथ दिलाई है। इस दौरान उन्होंने कहा है कि वे अपने पति दिवंगत जगन्नाथ महतो के अधूरे सपनों को पूरा करेंगी, ये उनकी प्राथमिकता होगी। आपको बता दें कि हाल ही में बेबी देवी ने डुमरी उपचुनाव में यशोदा देवी को पराजित कर जीत हासिल की है। वे इंडिया गठबंधन की ओर से झामुमो की प्रत्याशी थी और यशोदा देवी एनडीए की ओर से आजसू की उम्मीदवार थी। राज्य के सभी थानों को सीसीटीवी से लैस करने का आदेश। Jharkhand हाईकोर्ट ने अपने एक फैसले में डीजीपी को निर्देश दिया है कि राज्य के सभी थानों को पूरी तरह से सीसीटीवी से लैस किए जाए। इसके साथ ही अदालत ने डीजीपी को यह भी निर्देश दिया है कि ऐसी व्यवस्था की जाए जिससे थाने में लगे सीसीटीवी का डाटा 18 महीने तक स्टोर रहे। हाई कोर्ट ने प्रॉपर्टी रियल्टी प्राइवेट लिमिटेड और सौभिक बनर्जी एवं अन्य की ओर से दाखिल याचिका पर सुनवाई करते हुए यह आदेश पारित किया है। इस मामले में प्रार्थी की ओर से अधिवक्ता इंद्रजीत सिन्हा, अजय शाह और कुमार ऋषभ ने बहस की। वहीं राज्य सरकार की ओर से अधिवक्ता विनीत चंद्रा ने बहस की है। धनबाद में 26 लाख लोगों का बनेगा आयुष्मान कार्ड। केंद्र सरकार की महत्वपूर्ण स्वच्छता ही सेवा अभियान जिले में शुरू हो गया है। इसे लेकर सरकारी अस्पताल और स्वास्थ्य केंद्र में विशेष साफ सफाई अभियान शुरू की गई है। 16 सितंबर से 2 अक्टूबर तक चलने वाले इस विशेष अभियान में सभी सरकारी संस्थानों को शामिल किया गया है। बता दें, सदर अस्पताल में इसे लेकर विशेष अभियान शुरू किया गया। पूरे अस्पताल परिसर और ड्रेनेज की साफ सफाई की जा रही है। वहीं इसके साथ ही 17 सितंबर से 2 अक्टूबर तक आयुष्मान भव सेवा पखवाड़ा की भी शुरुआत की गई है। सिविल सर्जन ने बताया है कि इस सेवा पखवाड़ा के तहत आम लोगों के लिए विभिन्न प्रकार के स्वास्थ्य शिविर आयोजित किए जा रहे हैं। इसमें घर घर जाकर आयुष्मान कार्ड बनाने, इसके सूचीबद्ध अस्पतालों में सेवाएं दुरुस्त करने और उनकी निगरानी लोगों को गोल्डन कार्ड बनवाने आदि की सहायता प्रदान की जा रही है। भारतीय क्रिकेटर सौरभ तिवारी पहुंचे देवघर। बाबा बैद्यनाथ पर जलार्पण करने के लिए क्रिकेटर सौरभ तिवारी देवघर पहुंचे। इस दौरान अपने पसंदीदा क्रिकेट खिलाड़ी की एक झलक पाने के लिए लोगों में होड़ मच गई। इस दौरान कई लोग सेल्फी लेते भी नजर आए हैं। बता दें, भारतीय क्रिकेटर सौरभ तिवारी ने मंगलवार को देवघर पहुंचकर बाबा बैद्यनाथ मंदिर में पूजा अर्चना की। तीर्थ पुरोहित ने विधि विधान के साथ सौरभ को जलार्पण कराया। वहीं क्रिकेटर सौरभ तिवारी के देवघर पहुंचने की खबर मिलते ही खेल प्रेमियों का हुजूम बाबा मंदिर परिसर में उमड़ पड़ा। इस दौरान क्रिकेटर सौरभ के साथ सेल्फी लेने की होड़ मच गई।
दो हज़ार रुपये के नोट बदलने के लिए बचे हैं केवल चार दिन। अगर आपके पास दो हज़ार रुपये के नोट पड़े हैं और अभी तक आपने इन नोटों को एक्सचेंज नहीं किया है या फिर अपने बैंक खाता में जमा नहीं किया है तो आपके पास अब केवल चार दिन का समय बचा है। बता दें, दो हज़ार रुपये के नोटों को अगर आपने तीस सितंबर 2023 तक एक्सचेंज या फिर डिपॉजिट नहीं किया तो आपकी मुश्किलें बढ़ सकती है। अभी भी चौबीस हज़ार करोड़ रुपए के दो हज़ार रुपये नोटों का बैंकिंग सिस्टम में लौटना बाकी है, जो कि आम लोगों के पास पड़ा हुआ है। अबुआ बीर दिसोम वनाधिकार अभियान के तहत अक्टूबर से मिलेगा वन पट्टा। Jharkhand सरकार अक्टूबर महीने से अबुआ बीर दिसोम वनाधिकार अभियान चलाने जा रही है, जिसके तहत वनों पर निर्भर लोगों को वन पट्टा मुहैया कराया जाएगा। अगले महीने से शुरू होने वाले इस अभियान को लेकर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने मंगलवार को अधिकारियों के साथ Jharkhand मंत्रालय में बैठक की है। इस बैठक में अनुसूचित जनजाति, अनुसूचित जाति, अल्पसंख्यक एवं पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग, वन और राजस्व विभाग के अधिकारी मौजूद थे। इस मौके पर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने अधिकारियों को अबुआ बीर दिसोम वनाधिकार अभियान के अंतर्गत तेजी से भूमिहीन लोगों को वन पट्टा मुहैया कराने को कहा है। जेएमएम का जवाब ईडी और हाई कोर्ट का न बने प्रवक्ता। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने ईडी के खिलाफ हाई कोर्ट में याचिका दायर की है, जिसमें त्रुटियां पाई गई है। इसी को लेकर बीजेपी का कहना है कि सीएम ने जानबूझकर गलती की है, जिससे उन्हें और अधिक समय मिल जाए। हेमंत सोरेन की ओर से सुप्रीम कोर्ट में याचिका दाखिल होने के बाद हाई कोर्ट में ईडी के खिलाफ याचिका दायर की गई। याचिका में कई त्रुटियां पाई गई, जिस पर हाई कोर्ट ने मुख्यमंत्री को ठीक करने का निर्देश दिया है। मुख्यमंत्री के द्वारा दायर की गई याचिका में त्रुटि पाए जाने के बाद भारतीय जनता पार्टी की तरफ से ये आरोप लगाया गया है कि मुख्यमंत्री जानबूझकर त्रुटियां डाले हैं ताकि उन्हें ज़्यादा से ज़्यादा समय मिल सके। वहीं भाजपा के इसी बयान पर Jharkhand मुक्ति मोर्चा ने जवाब देते हुए कहा है कि हाई कोर्ट और ईडी के प्रवक्ता भी भारतीय जनता पार्टी बन रहे हैं, जो कि पूरी तरह से गलत है। Ranchi में दो दिन में कटा ढाई लाख का चालान। पिछले एक सप्ताह से Ranchi पुलिस अपनी पूरी ताकत राजधानी को जाम मुक्त करने में लगाई हुई है। ट्रैफिक पुलिस के अलावा शहर के सभी थानेदार अपने अपने क्षेत्र में अभियान चला रहे हैं, लेकिन इसका असर राजधानी में कहीं देखने को मिल नहीं रहा। जब तक अभियान चलता है सड़क पर सब कुछ ठीक ठाक रहता है। अभियान बंद होते ही स्थिति फिर से पहले जैसा हो जाती है। जबकि मात्र दो दिनों में ट्रैफिक पुलिस ने सिर्फ सड़क पर पार्किंग को लेकर ही अढ़ाई लाख का चालान काटा है। सरकारी नौकरी में Jharkhand से चयनित एक सौ सैंतालीस में से 25 को मिला नियुक्ति पत्र। भारत सरकार द्वारा आयोजित हो रहे रोजगार मेले के तहत मंगलवार 26 सितंबर को Ranchi सहित देश भर के 46 स्थानों पर सरकारी नौकरियों में चयनित इक्यावन हजार से अधिक अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र सौंपा गया। इस मौके पर सीसीएल सभागार में आयोजित कार्यक्रम में केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा, राज्यसभा सांसद आदित्य साहू, Ranchi विधायक सीपी सिंह, Ranchi सांसद संजय सेठ सहित कई गणमान्य अतिथि मौजूद थे। इस दौरान 25 अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र दिया गया है।
सुब्रतो कप में Jharkhand दूसरी बार चैंपियनशिप। सुब्रतो कप राष्ट्रीय स्कूली अंडर 17 बालिका फुटबॉल में Jharkhand की टीम ने लगातार दूसरे साल खिताब जीता। दिल्ली में मंगलवार को संपन्न फाइनल में Jharkhand ने हरियाणा को तीन जीरो गोल से हराया। Jharkhand से संत पैट्रिक स्कूल गुमला स्थित आवासीय सेंटर की टीम टूर्नामेंट में राज्य का प्रतिनिधित्व कर रही थी। पंचायत से राज्य स्तर पर आयोजित प्रतियोगिता जीतकर संत पैट्रिक ने राष्ट्रीय टूर्नामेंट में Jharkhand का प्रतिनिधित्व करने की पात्रता हासिल की थी। सूबे को पर्यटन राज्य के रूप में विकसित करेंगे Cm Hemant. मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने मंगलवार को Jharkhand मंत्रालय में अधिकारियों के साथ राज्य सरकार की ओर से प्रस्तावित नेतरहाट इको फेस्टिवल 2023 के आयोजन की तैयारियों से संबंधित बैठक की। मुख्यमंत्री के समक्ष टूरिज्म विभाग के अधिकारियों ने पीपीटी प्रेजेंटेशन के माध्यम से विभाग की तैयारियों की विस्तृत जानकारी रखी। सीएम ने कहा है कि नेतरहाट इको फेस्टिवल के आयोजन का मुख्य उद्देश्य अंतर्राष्ट्रीय, राष्ट्रीय और घरेलू पर्यटकों को आकर्षित करना है, ताकि Jharkhand को पसंदीदा पर्यटन राज्य के रूप में पहचान मिल सके। उन्होंने अधिकारियों को इस आयोजन को सफल बनाने के लिए अपना सर्वश्रेष्ठ देने का निर्देश दिया है। पारा शिक्षकों की वेतनमान को लेकर धमकी। Jharkhand राज्य सहायक अध्यापक प्रशिक्षित संघ वेतनमान की मांग को लेकर लगातार आंदोलन कर रहे हैं। जानकारी के अनुसार गुरुवार को राज्य के सभी जिलों में बैठक कर Ranchi में होने वाले धरना प्रदर्शन की रूपरेखा तैयार की जाएगी। प्रदेश कार्यकारी अध्यक्ष विकास कुमार ने बताया है कि 22 वर्षों से Jharkhand के पारा शिक्षक वेतनमान की मांग को लेकर लगातार आंदोलन करते आ रहे हैं। दुर्भाग्य है कि अब तक सभी को वेतनमान नहीं मिला। प्रदेश कार्यकारी अध्यक्ष विकास कुमार ने कहा है कि वेतनमान की मांग पूरी नहीं होने की वजह से यह तय हुआ है कि 2 अक्टूबर को Ranchi के मोराबादी मैदान में गांधी की प्रतिमा के सामने मौन धरना किया जाएगा। लाभुक को बिना कटौती अनाज के साथ रसीद भी देना होगा। झारखंडी भाषा खतियान संघर्ष समिति Ranchi ने मंगलवार को Ranchi जिला आपूर्ति पदाधिकारी से मुलाकात कर उन्हें ज्ञापन सौंपा। जेबीकेएसएस के केंद्रीय सदस्य देवेंद्र नाथ महतो व खतियानी सुमित ने बताया है कि Ranchi जिला में कुल इक्कीस सौ चालीस जन वितरण प्रणाली की दुकान के माध्यम से लगभग पाँच लाख परिवार के लगभग उन्नीस लाख अस्सी हजार लोगों को राष्ट्रीय खाद्य अधिनियम के तहत सस्ते दामों में अधिकतम सब्सिडी पर खाद्यान्न वितरण करना है। लेकिन सतर्कता टीम के उदासीन रवैया के कारण एक भी दुकानदार लाभुकों को अनाज के साथ रसीद नहीं देता। लाभुकों को दो महीने के जगह डेढ़ महीने का राशन दिया जा रहा है। प्रति यूनिट एक दो किलो अनाज की कटौती भी की जा रही है। देवेंद्र नाथ महतो ने जिला आपूर्ति विभाग को चेतावनी देते हुए कहा है कि दो दिन के अंदर सकारात्मक कार्रवाई करते हुए लाभुकों को बिना कटौती किए पूर्ण अनाज दिया जाए, साथ ही रसीद भी दिया जाए।
101 कन्याओं का होगा सामूहिक विवाह। आगामी 6 दिसंबर को 101 कन्याओं का सामूहिक विवाह कराया जाएगा। इसे सफल बनाने के लिए विश्रामपुर प्रखंड विकास पदाधिकारी, प्रखंड प्रमुख, बीस सूत्री अध्यक्ष, उपाध्यक्ष और पंचायत सचिव, आंगनबाड़ी सेविका, रोजगार सेविका एवं संस्था सचिव विकास कुमार माली ने बैठक की। प्रखंड विकास पदाधिकारी एवं प्रमुख तथा बीस सूत्री अध्यक्ष ने इस कार्य को सराहनीय बताया। सभी लोगों को मदद करने के लिए कहा गया। साथ ही अपनी अपनी कन्याओं को इस संस्था से निबंधन कराने के लिए लोगों को जागरूक करने की बात कही गई। संस्था के सचिव विकास कुमार माली ने कन्या विवाह और विकास सोसाइटी के उद्देश्य एवं लक्ष्य के बारे में सारी जानकारी दी है। धन्यवाद।